कि इंडियन पोश्ट ऑफिस में जो है ग्रामी डाक सेवक याईनि GDS के पोश्ट पे भरती निकाली गई है आप देख सकते हैं इन सबी सरकल में यह देख सकते हैं अंधर परदेश असाम भीहार आप देख लिजेगा अगर आपको फॉर्म करना हुआ यह तेरा मिनट और तीस सगेंड का वीडियो है काफी कमाल की वीडियो मैंने बताया हुआ है इसमें बहुत सारे लोग गलती कर रहे हैं क्या गलती नहीं करना है स्टेप बई स्टेप पहले समझ लिजेगा कैसे आपको सेलरी क्या होगी और स्टेट वाइज डिस्टिक वाइज जो है वेकेंसी हम कैसे निकाल सकते हैं वगरा वगरा सभी जनकारी को हम यहां पर समझेंगे अप्लिकेशन फी मतलब एट टूजेट गाइडलाइन समय आपको बताने वाले हैं इंडियन पोस्ट जो जीडियो की व सब्सक्राइब की वेकेंसी है और यहां पर देखते हैं गौर्मेंट यहां पर यहां पर यहां पर बताया गया है कि नोटिफिकेशन लाइब है स्टार्ट डेट है दो मई से लेकर आप जो है पांच जून 2022 तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं और एखी बार में इतना ज्यादा सर्कल का वेकेंसी निकाले गए पहले क्या था कि अलग अलग सर्कल वाईज वेकेंसी निकाले जाते थी लेकिन एक ही बार में यहां पर यहां प पोस्ट नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर नोटिफिकेशन खूल लागा अब दिखें यहां पर आपको सरकल वाइस और यहां पर लैंग्यूज और यहां पर कतेगरी बिक यहां पर लेंग्वेज को अनुसार जो है आप बताएगा उत्राखंड है उत्रपर्द से तलांगना है तो इस तरह से आप देख सकते हैं और हर एक डिस्टिक हर एक सरकल वाइज जो है स्टेट वाइज आपको लेंग्वेज और यहां पर आपको सीटो की संख्या दिखाई तो आप यहां से देख सकते हैं काउंट करेंगे देख सकते हैं 38,926 पोस्ट पर निकाली गई है इसी क्रम में यहां पर आपको डिस्क्रिप्टिव नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो आपको यह वाला नोटिफिकेशन खुल लाएगा और इसमें डिटेल जनकारी बता करते हैं उनका 12,000 सेलरी है इसके बाद जो एब यहां पर आवर्स आपको यहां पर काम करना है लेबल ओन इन टी रसी इस लैप यहां पर बताएगा चार घंटे काम करेंगे आपको रेगुलर हाला कि चार घंटे बोला गया है लेकिन वह ज्यादा हो जाता है आप जब पार अपने इरी का पीन कोड आपको पीन कोड दिया आता है ःप जानते हैं कि एक जो है क्या काम होता है कि किसे समय लगता है व आपका बढ़ा भी इस तरह से पूछ सकते हैं अब देखें पर मीनिमम एज 18 वर्स है मैक्समाम एज 40 यह से तो आप यहां पर देख सकते हैं फ्रेंट्स मीनिमम 18 मैक्समाम 40 वर्स इसके बीच आपका आयू है तो आप यहां पर फॉर्म को अपलाई करेंगे कोई दिकत नहीं ह इसके अलावा ऑपर एज में भी छुट मिलेगा अगर माल लिजिए आपका उम्र 40 साल से भी ज्यादा है तो अगर आप SCST से आएंगे तो आपको 5 साल और छुट मिल लाएगा OBC से आएंगे तो 3 साल और छुट मिल लाएगा इसके अलावा person with disability जो बिकलांक है उनको 10 साल से और ज्यादा छुट मिल लाएगा इसके बाद से जो भी OBC बिकलांक लोग है उनको 13 साल और जो SCST बिकलांक है उनको 15 साल की छुट मिलेगी तो यहां पर ऑपर एज में भी छुट आपको देखने को मिलेगा जो कि आप यहां पर देख सकते हैं इसके लाग देखे मतलब मैट्रिक में इंग्लिस और मैथ आप पढ़े हो और बोला गया कि कि रिकोगनाइज बोड किसी बी जो है रिकोगनाइज बोड के दोवारा कंड़क्ट किया गया हो भले कोई सबी बोड हो यहां पर जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दौसवी पास आप है तो इ इगर आप का लोकल लेंगवेज नहीं जानते हैं तो आप यहां पर फॉर्म को नहीं अप्लाई करेंगे उसके विसे आपको साइकील चलाना आना चाहिए तिन चीजा बोला गया है इंडियन पोस्टपिस का कैसे फॉर्म को फिल करें इसमें सबसे जदा यह है कि मेरा 60% है 40% है 80% है क्या मेरा सेलेक्षन होगा की नहीं होगा तो इसके बारे हम समझ लेते हैं फिरिंट्स देखिए यहां पे अगर हम पिछले कटप की बात करें 2021 की 2020 की जो सरकल वाइस जो वेक तो यहां पर देख सकते हैं मैं आपको इसमप्ल न पॉल्हक यहां यहां पर रिजल जो उत्राष कंट करते हैं नहीं आपको एडमीट करना कुछ नहीं बस आपको result का इंतजार करना है और जिस तरह से यहां पे result हुआ है उसी तरह से यहां इसी website पर तो यहां पे हम उत्राखंड का result डाउनलोड किया यहां पे तो देखें यहां पे जो है उत्राखंड का कितना cut-up गया है आप इसी से अंदाज लगा सकते हैं कि अगर आपका 80% है या 60% है चालीस परसेंट है तो आपको result बनेगा कि नहीं बनेगा यहां पे देखिए यहां प 5% marks पर यहां पे उनका cut-up गया है यह हरसी था है इनका 100% पर गया है यह 95% पर गया है 96.6 पर गया है इनका तो आप यहां पर देखेंगे फिरिंट्स देख सकते हैं ना 96.3 93.1 95 90 मतलब यह क्या है यह जो है आपका marks जो है matter class का उसके according यहां पर जो है आपका गया है एक यहा पर 89.3% देख रहे ना तो आप यहां पर सोच सकते हैं कि कितना हाई cut-up रहता है और यहां पर 90 प्लस ही लोगों को यहां पर मेरिट लिस्ट पे नाम है तो आप एक बार जरूर देखेंगे लेकिन वहराल आप जरूर अप्लाई करें अगर आपको अप्लिकेशन फी नहीं लग रहा है या 100 पर आप अप्लाई करें एक बार यहां पर फॉर्म फील करें और में अगर आपका 70 प्लस है तो मैं तो कहूंगा कि आप जरूर अप्लाई करें क्योंकि मां में भी बहुत सारे लोग अप्लाई नहीं करेंगे सेलरी को देखके या वगरा वगरा तो आप ए ह Bose से कौटेगरी काई clarity 7.1 2.7 पर सेंट पर सेंट पर यहां पे इनका कॉच गया है तो 87 वालों और वहां लिया हुआ है जो और ओर भी आपको आपको चलेगा और यहां पर ऐहां पे कैसे बनता है कैसे आपका क्रिक करते हैं तो बिहार के आप जैसे क्लिक करें तो बिहार के जितने डिस्टिक हैं जहाँ जहाँ सीट खाली में उस सरकल का नाम यहां पे खुल के आगा थीरे चल रहा है मैंने क्लिक कर दिया यह भी खूल रहा हैं यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन लाइब सरकल अब यहाँ पे सहर साप पतना साहिब मधूबनी और अंगाबाद समस्तिपूर सारन सितामधी जिसे मालनी जी हम यहाँ पर जो है पतना का देखना चाहते हैं तो पतना वाले हमने क्लिक किया ठीक है मैंने सब्सक्राइब करेंगे तो बहतर रहेगा तो ससी में आप यहां पर आवधन करेंगे एक सीट के लिए सब कर सकता है अब इसमें मालनीजीया आवधन यहां पर किये एक सीट के लिए मंजूरही मतलब भी से फोर्फिस से वहां पे और यहां पर गिर गया 50 सबसेप बचनटेज हाई उन्हों को यहां पर सलेक्स करके देदेगा रिजर्व तो ऐसे सलेक्षण होता है यहां पर समझे और यहां नमर दो पह आप जा सकते हैं इस तरह से आपका जो है फाउम कुका चेक करना है लगा सकता है मतलब सेट को देख सकते हैं कि कि समय बीघाने कि यहां परॉकाद भॉक्ट एक यहां पर साथ बागी करते हैं, आपको बहुत मैंने बिडियो बनाया हुगा आप देख लीजेगा, ऐसे फार्म को फील करना है, फिर आप अप्अपलाई करेगा तो आपको बहतर समझ में आएगा, और मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, अप्लाई करने वाला आप जो है क्लिक करके चेक कर सकते हैं और वेकेंसी के बारे में और ज़्यादा समझ सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हमें दीजे जायत और देखते रे डियर सेल्फिंग फॉरेवर तैंकी फॉर वाचिंग जाहें